कि यहां आज हमारी किक्षा में दस्वम्लों को भिन्दे में और भिन्दे को दशवन्दे में बदलना सिखाया गया हमाई समझ में नहीं आया आप ऩी शेज़ा दिए अच्छा कलेश अज आपकी किक्षा में आपको तता भिन्नों को दशम्लों में बदलना सिखाया तो आपकी समझ में नहीं आई बात ये ठीक है पहले मैं आपको बताता हूँ कि भिन्न कहते किसे हैं ठीक है क्लेश देखो ज़रा ध्यान से देखो यहाँ पर यहाँ पर देख रहे हो कि यहाँ 10 खाने हैं अब यहाँ पर जो एक लिखा गया है ये कहलाएगा अंश ये क्या कहलाएगा अंश और इसे रिखा की नीची जो लिखेगी संख्या है वो कहलाएगी हर वो कहलाएगी हर ठीक है तो एक हो गया अंश और दस जो लिखा गया है वो आपके पास हो गया हर इसी प्रकार से यहाँ पर दूसरा आप चित्र देख रहे हो इस चित्र में आपने देखा कि 10 खाने हैं हैं 10 खाने इसमें जो दो भाग है वो क्या कि यह है 6 अंकित कर रखा है समझ रहे हैं तो इस 2 भाग को 6 अंकित करने के बाद जो लिखने का तरीका बनाया गया है वो बनाया गया है 2 बटा 10 समझ रहे हैं आप? कितना लिखा जब बताएंगे मुझे आप? 2 बटा 10 यहाँ पर 2 क्या कहलाएगा? अंच और 10 क्या कहलाएगा? हर तो यहाँ पर 2 बटा 10 इस प्रकार से लिखा गया है तो वो आपके पास क्या होगा? वो आपके पास एक भिन कहलाएगा क्या कहलाएगा? भिन कहलाएगा तो भिन का मतलब है कि अंच को एक रेखास के नीचे फिर क्या लिखते हैं हम लोग? हर इस प्रकार से जो हमको प्राप्त होता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं भिन कहते हैं समझमा रहा आपके ठीक है यह बात समझमा गया आपको भिन समझ गया आपको ठीक है बढ़िया अब देखो यहाँ पर हम लोग जो सीखने जो आपने मुझसे कहा कि आपको आज दशमलों को भिन्नों में नता भिन्नों को दशमलों म को भिन्नों में बदलना सिखाऊंगा ठीक है तो देखो सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि दशमलों को किस प्रकास से अंकित किया जाता है ठीक देखिए जैसे आपने लिखा यहाँ पर माल लिजिए यह बिंदू आप देख रहे होंगे ठीक है जो बिंदू हमने यहाँ पर या Point हम लोग इसे कहते हैं अच्छा इस प्रकार से देखो अगर मैंने कुछ लिखा है यहाँ पर मैंने लिखा है यहाँ पर इसे जब पड़ा जाएगा तो पड़ा जायेगा दशमलाव एक क्या पढ़ा जाएगा इसे दशमलाव एक बिल्कुल सही यह जो चिन यहाँ पर अंकित किया गया है दशमलाव का चिन है और इसके बाद एक संख्या लिखिये तो इसको पढ़ते समय हम बोलेंगे दशमलाव एक इसी प्रकार से कभी-कभी अक्सर क्या होता है कि हमारे दशमलाव से पहले अगर कोई अंक नहीं होता है तो हम लोग किसका प्रयोग कर लेते हैं शूनी का यहाँ पर क्या कर लेते हैं प्रयोग कर लेते हैं तो इसको पढ़ते समय बोला जाएगा 0.1 क्या बोला जाएगा इसे 0.1 इसी प्रकाह से देखो अगर मैं कहूं मैंने लिखा है 2 इस प्रकाह से तो इसको किस तरीक से पढ़ा जाएगा 0.2 इसको पढ़ा जाएगा 0.2 अगर इसके सामने मैंने जैसे बताया आपको कि दसमलों से पहले कोई भी आंक नहीं है तो हम लोग क्या 0 लगा सकते हैं आपर हाँ बिल्कुल लगा सकते हैं हम लोग यहाँ पर क्या लगा सकते हैं 0 का प्रियोग कर सकते हैं तो इस तरीके से इसे क्या पढ़ा जाएगा आप बोलो इसे क्या पढ़ा जाएगा 0.2 इतना सम्झा आ गया अब देखो इसी प्रकार से अगर मैं कहूं कि इसे क्या पढ़ा जाएगा 0.5 इसे पढ़ा जाएगा 0.5 बिल्कुल सही कहा आप तो इसे आपको समझ मां आ गया होगा कि हम लोग किस तरीके से इसको पढ़ते हैं है ना समझ आ गया आपको चलो बढ़िया आप देखिए इसको हम लोग को बदलना है ये दसमलो में लिखा गया है इसको बदलना किस में हमको भिन में हमको बदलना है समझे हैं अब तो देखो भिन में बदलने के लिए हमने क्या किया जैसे मैं फिर तुमसे पूछ रहा हूं कि ये लिखा गया है शून ने दसमलों एक तो यहां बताओ, दसमलों के बाद कितने अंख है? एक अंख, यानि कि उस अंख का मान है एक ठीक, लेकिन दसमलों के बाद अंख जो है, उसकी गिंती है एक तो हम लोग जब इसको हटाएंगे यहां से, हटाने के पर शाद यहाँ पर एक अंक होने कारण हम लोग क्या कर रहे हैं आपर नीचे दस लिख दे रहे हैं कितना लिख दे रहे हैं दस तो यानि कि दस अमलो एक को हम लोग एक बटा दस भी लिख सकते हैं समझवारा है आपने पहले कितना लिखाता वहाँ पर पहले आपने लिखा था दशमलो एक तो हमने क्या लिखा आब इसको दशमलो जब यहां से हटाया गया तो नीचे कितने क्या लिखा गया दस लिखा गया लिखा गया दस तो यह संख्या किसके बराबर हो गई एक बटा दसके बराबर हो गई समझ भागया इसी प्रकार से जैसे यहां पर लिखा गया है मानलो दसमलो पाच कितना लिखा आपने तो इसको हम यहां दसमलो के बाद कितने अंक है एक अंक जिसका मान कितना है पाच तो इसलिए जब हम यहां दसमलो हटाएंगे तो नीचे कितना लिख देंगे पाँच बटे दस कितना लिख देंगे आप पाँच बटे दस समझा आगे आपको मानलो मैंने आपसे एक प्रशन करना है जिसका उत्तर मैं आपसे मांगता हूँ वो उत्तर क्या है जरा देखिए मालो यहाँ पर लिखा है 0.57 कितना लिखा है 0.57 यहाँ देखो 10 लो के बाद कितने अंख है 2 अंख है तो हम लोगों को 1 बटा 10 लिखना चाहिए या 1 बटा 100 लिखना चाहिए 1 बटा 100 1 बटा 100 लिखना चाहिए कैसे मालोम चलाร? क्यों? क्योंकि यहां पर क्या है? दसंवलो के बाद कितने अंख है? दो अंख है, सावाश तो इसको लिखा जाएगा पाँच, साथ, सटावन बटे कितना, सौ कितना लिखा जाएगा? सटावन बटे सौ समझवा गया इसी तरीक से मैं कहूं माल लो आप से 2.65 ये इसको कैसे पढ़ेंगे आप 2.65 पढ़ेंगे ना अच्छा इसका एक नाम है इस दो को हम लोग कुछ बोलते हैं वो क्या बोलते मैं बता रहा हूँ दसमलों से पहले जो संख्या होती है उसे हम लोग पूनांश बोलते हैं क्या बोलते हैं और इस दसमलों के बाद जो आंक लिखे होते हैं उन्हें बोलते हैं दसमलों आंश क्या बोलते हैं दसमलों आंश तो अब जरा मुझे बताओ कि इसको अगर मुझे ये दसमलों में सो लिखा जाएगा तो आपने कहा कि यहां पर वोना चाहिए 265 बटे कितना सो इतना समझ मां गया तो यह क्या किया हमने अर्थात कहने का मतलब है कि दशमलों के बाद जितने भी अंग होते हैं उतने हिसाब से हम लोग नीचे क्या दस सो हजार लिख देते हैं अब इसे मानलो तुमारे पास एक संक्या है दसमलो शोन पाच शे मानले जी यह संक्या है तो कितने अंग है एक हजार क्यों लिखा जाएगा एक हजार जिसको आप क्या लिख सकते हैं पांच छे बटे कितना लिख सकते हैं लोग एक हजार लिख सकते हैं समझा गया तो हमने क्या किया यहाँ पर दशमलों के बाद तीन आंखोने कारण नीचे कितनी बिन दिया कितने0 आके 0 हमने बढ़ा दिए ? तीन. चुने बढ़ा दिए , याने 1 हजार हमने यहाँ पर לिख दिया तो क्या हो गया भिन्न आपके पास ? भिन्न हो गया 56 बढ़े 1000 तो तुमको समझ माया कि किस तरीके से हमने Ayoo Cash MNO बढ़ना है ? समझ माया ? अब देखिए इसमें मैं समझा रहा हूँ आपको कि हमारे पास जैसे आप तुमने कहा कि यहाँ पर मानलो तुमने लिखा है पांच बटे दस क्या लिखा है तो जड़ा बताएंगे यहाँ पर कितना आपके पास शुन्न है एक शुन्य है, तो इसको जब लिखा जाएगा, तो लिखा जाएगा 0.5, कितना लिखा जाएगा, 0.5, क्यों लिखा जाएगा, क्योंकि यहाँ पर बटे में कितने शुन्य है, एक शुन्य, अब थाथ 10 है बटे में, है नहीं है, तो जब हम इसको लिखेंगे, तब हमने कहा कि अगर मेरे पास है यह लिखा है मैंने कितना लिखा है 35 बटे 100 तो इसको मुझे क्या करना है दशमलों में बदलना है तो जरा गिंती नीचे देखो कितने शुन्य है तो तो जो दशमलों लगाए जाएगा वो दो अंकों से पहले लगा दिया जाएगा तो यहां पर दो अंक कितने है 35 यानि कि 3 और 5 तो इन से पहले क्या लगा दे हम दशमलों लगा दे तो क्या हो जाएगा यह भिन किस में बदल जाएगा दशमलों में बदल जाएगा तो बराबर में क्या लिखना चाहिए मुझे मुझे लिखना चाहिए दशमलों 3 और 5 कितना लिखना च तो अब मैं तुमसे अगर एक प्राशन करूँ प्राशन क्या है वो बता रहा हूं तुमको मैं जरी आप बताना मुझे इसका उत्तर क्या होगा ठीक है यहां पर लिखा आपने साथ पांच तीन बटे कितना एक हजार तो इसको जरा बदलिए आप किसमें बदलना आपको इसक इसको बदलना है किसमेंस लिखा गया गया हूं तो अंक कितने है इसके नीचे इंच उन चुन है लेकिन दुन लग उसको ब्रावर कितना हम आपए इस बदलेंगे शोन दस ओलो सम्द ह संद का इतीन सु सू डूमय थी तो मेरे है यसे समांज में वह किस तरीके सा हम लोग दशमलों को बिन्नों में और बिन्नों को दशमलों में बदलते हैं अब तो सम्झमा आ गया